जीत की खातिर जुनून चाहिए और जिसमें उबाल हो वो वाला खून चाहिए। और ये आसमां भी आता है जमी पर, बस आपके इरादों में जीत वाली गूंज चाहिए। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज में। आज का जो वीडियो है वो है सिक्सटी सिक्स नंबर, सिक्सटी फाइव तक आपने देख लिया है। द्विघात समीकरण इस समय चल रहा है। एक पाँच सात मिनट के वीडियो में हम आपको एक पूरा टॉपिक सिखाते हैं, पूरा कंप्लीट। आज जो द्विघात समीकरण होंगे वो क्या होंगे, लास्ट वाला पद माइनस होगा। पहली क्लास में आपने देखा था जब ए स्क्वायर की जगह पर इस पे कोई गुणांक ना हो, बाकी सभी चिन्ह प्लस हो। दूसरी क्लास में आपने देखा जब इसकी जगह पर कोई गुणांक हो पाँच सात नौ कुछ ऐसा करके, ठीक है। इसके पीछे वाली क्लास में ऐसे प्रकार के सवाल आपने देखे थे, लेकिन सभी चिन्ह प्लस हो, ये देखा था ना। इनका अलग तरीका होता भैया, ठीक है। लेकिन आज जो देखेंगे आप ये बिल्कुल अलग है। इसका तरीका क्या होगा, टोटली अलग होगा, बिल्कुल अलग होगा, एकदम अलग होगा। कैसे होगा बताता हूं। देखो उसमें जोड़ के आता था, बीच वाला पद इसमें घटा करके आएगा। इसमें कुछ नहीं, गुणांक इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे क्या है, तीन है, यहाँ पे क्या है, चार है। ये तो आप शुरू से ही जान रहे हो। लास्ट वाला पद गुणा करने पर आएगा, बीच वाला क्या आएगा, जोड़ने पर आएगा। ये अभी तक सीखा है, लेकिन अब बदल गया। अगर ये चिन्ह माइनस है लास्ट वाला, तो अब ये बीच वाला गिनती घटाने पर आनी चाहिए। यानी कोई ऐसी दो गिनती बताओ जिसको मल्टीपल कर दें तो फोर आ जाए और घटा दें तो क्या आ जाए, तीन आ जाए। गेस करिए। गुणा कर दें तो चार आ जाए, मतलब दो का दो गुणा कर दिया चार आ गया। और चार कब आ सकता है, एक को चार में गुणा कर दिया चार आ गया, चार को एक में गुणा कर दिया चार आ गया। लेकिन घटाने पर तीन आना चाहिए। तो पहला वाला तो गलत है क्योंकि इसमें कभी भी घटाने पे तीन नहीं आएगा। एक में से तीन चार घटेगा तो माइनस में तीन आएगा, यानी ये लास्ट वाला पॉइंट सही है। फोर और वन है ना, फोर माइनस वन होगा किसकी जगह पर, फोर माइनस वन होगा उसकी जगह पे जो बीच में है, मतलब तीन की जगह पर। आओ चलो देखते हैं क्या लिखोगे यहाँ पर आप। ए का square plus four minus one A minus four, ये क्या होगा, ए का स्क्वायर प्लस ये फोर ए माइनस ए, इसमें गुणा होगा वन में तो ए होगा और ये फोर। अब देखो यहाँ पे समझना, इसमें और इसमें क्या होगा, कॉमन होगा। समझते चलना, क्या कॉमन हो सकता है इन दोनों में।
इसमें ए कॉमन होगा तो क्या बचेगा? ए धन चार। इसमें माइनस एक कॉमन होगा तो ए प्लस फोर यानी ए धन चार बचेगा। जिनको नहीं समझ में आ रहा कॉमन कैसे होता है, ये सारी चीज़ें कैसे हो रही हैं, वो कमेंट करेंगे तो मैं उनको बताऊँगा, ठीक है? फिर से बताऊँगा, इसका दूसरा वीडियो दे दूँगा। ए प्लस फोर और ये ए माइनस वन, जो दो बार शामिल था ये दोनों को एक बार लिख देते हैं, और जो कॉमन लिया था एक ए और एक माइनस वन, इसको मिला के एक पद बन गया। ये ध्यान रहे कि जो भी इस कोष्ठक में मटेरियल आया है चिन्ह के साथ वही इसमें भी आना चाहिए, बिल्कुल थोड़ा सा भी अंतर नहीं होना चाहिए, ठीक है। जैसा मैं आपको बार बार बताता हूं, फिर से बता दूं तो ये क्या था, इनका गुणनखंड था। जैसे मान लीजिए संख्या बारह को आप चार गुणा तीन लिख सकते हो, बराबर बारह होता है। वैसे ए का स्क्वायर धन तीन ए माइनस चार को हम इतना लिख सकते हैं, इन दोनों का गुणा कर लेंगे तो फिर से वही आ जाएगा, ठीक है, पक्का। अगला वाला करिए। देखिए लिखते समय थोड़ा सा तिरछा हो जाता है, इसको ऐसा होना चाहिए सुंदर लगने के लिए ना। चलो, बीच वाली गिनती क्या है, नौ है, इधर वाली क्या है भैया, छत्तीस है। कोई दो गिनती बताओ जिनका गुणा कर दें तो छत्तीस आ जाए और घटा दें तो नौ आ जाए। देखिए उत्तर तो मैं पटाख दे बता दूं आपको, लेकिन इसमें हमें आपको समझाना है। दो गिनती बताना है, गुणा करने पर छत्तीस आ जाए और घटाने पर नौ आ जाए। आओ बताता हूं, दो गिनती आप ले लो, एक दो ले लो, एक अठारह ले लो। अठारह दो का गुणा करोगे छत्तीस आ जाएगा, लेकिन प्यारे अठारह दो कब घटाओगे तो सोलह आएगा, नौ नहीं आएगा, मतलब ये गलत है। चलो इसको एक बार और काट लो। अब अब क्या होगा भैया, ये दो दो एक में मिला लो, नौ अलग कर लो, यानी चार और नौ ले लो। चार और नौ को गुणा करोगे तो छत्तीस आ जाएगा, चार और नौ को अगर घटाओगे तो कभी भी नौ नहीं आएगा, मतलब ये भी नहीं बन पाएगा, ये भी बात कैंसिल। आओ और आगे बढ़ते हैं। तीन से डिवाइड करो, तीन त्रिक का नौ, अब इनको आपस में गुणा कर लो, ये बारह और ये तीन, बारह और तीन का गुणा करो छत्तीस आ जाएगा, और बारह और तीन को घटाओ नौ आएगा। आ गया अरे बाबा, आ गया आ गया, मिल गया मिल गया, बारह और नौ, बारह नौ नहीं बारह तीन, है ना। देखो ऐसे ही खोजते हैं, ठीक है, बड़े बड़े गिनती में, नहीं तो आप खोज नहीं पाओगे, ऐसे भटकते रहोगे। बाकी अंजाद के तो छोटी सी गिनती है तो आप लिख ही लोगे। तो बारह माइनस तीन और ये पी माइनस छत्तीस, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी ना ना। चलो भैया, ये पी का स्क्वायर धन ट्वेल्व का पी में मल्टीपल करोगे ट्वेल्व पी, थ्री का पी में मल्टीपल करोगे थ्री पी और माइनस का थर्टी सिक्स। नो डाउट किसी को? इन दोनों में कॉमन ले लो, इसमें दोनों में कॉमन ले लो, क्या होगा, कॉमन ले लीजिए दोनों में। इसमें p कॉमन होगा तो बचेगा p धन ट्वेल्व, इसमें माइनस तीन कॉमन होगा तो p धन ट्वेल्व इसमें भी बचेगा। तो ये p धन ट्वेल्व एक कोष्ठक में आएगा और p माइनस थ्री दूसरे कोष्ठक में आएगा। ये आपका क्या होगा आंसर? कोई डाउट इसमें? किसी को कोई परेशानी नहीं? आइए अगला तीसरा देखिए, कर लेंगे इसको भी ना, ऐसे सेम तरीके से करना है। वीडियो देखिए बड़ा हो जाता है अगर चीजें मैं एक्सप्लेन करता हूँ, लेकिन फिर भी एक वीडियो में अगर तीन चार सवाल नहीं सेम टाइप के तो कैसे आप समझोगे ना, इसलिए बताना पड़ता है। ये क्या करने पे आएगा, घटाने पर कि जोड़ने पर? बताओ कमेंट में, कमेंट जरूर किया करो आप लोग, नहीं मजा नहीं आती। ये जोड़ने पर आएगा कि घटाने पर? अगर वीडियो बाद में भी देख रहे हो एंड होने के बाद लाइव, तब भी आप कमेंट करना, घटाने पर आएगा जोड़ने पर। अब मुझे कोई दो गिनती बताओ जिसको अगर हम घटा दें तो सात आ जाए, गुणा कर दें तो चौवालीस आ जाए। जल्दी बताओ, बताओ। जैसे इधर एक्सप्लेन किया था वैसे बताऊँगा। हम ये मान के चलते हैं कि हमें नहीं आता है, आपको भी नहीं आता है, तो हम लोग बिल्कुल अनजान बन के इसको हल करते हैं। अगर हम बहुत जानकार बन जाऊँगा, बड़का एक्सपर्ट बता दूँगा जल्दी से, तुम समझोगे कैसे, है ना? तो हाथ पैर मारे धीरे धीरे देखो, पहले इनके factor करेंगे। अब दो गिनती हमें मिल गई, एक बाईस और एक दो। बाईस दो का गुणा करो चौवालीस आ जाएगा, लेकिन बाईस दो को घटाओगे सात नहीं आएगा। आगे बढ़े, अब हमें एक गिनती और मिल गई क्या, ये चार मिल गया, एक ग्यारह मिल गया। ग्यारह चार का गुणा करो, इन दोनों को गुणा करके चार बना लेते हैं, तो चार और ग्यारह चौवालीस हो जाएगा गुणा करने पर। ग्यारह में से चार घटाओगे सात आ जाएगा, मिल गया ग्यारह और चार। देखो कितना जल्दी मिल जा रहा है यार। तो यक्स का square plus eleven minus four x minus क्या होगा फोर्टी फोर। यक्स का स्क्वायर प्लस ये मल्टीपल होगा तो इलेवन यक्स माइनस ये four x and minus forty four. इन दोनों में कॉमन ले लो, एक्स स्क्वायर प्लस इलेवन और माइनस फोर एक्स और फोर्टी फोर में, तो यक्स क्या बचेगा, यक्स कॉमन लोगे तो यक्स प्लस इलेवन बचेगा, इसमें माइनस फोर कॉमन लोगे तो यक्स प्लस इलेवन इसमें भी बचेगा। यक्स प्लस इलेवन और यक्स माइनस फोर, ये आपके क्या हो गए, factor हो गए, इनके गुणनखंड हो गए। कोई डाउट तो मुझे बताओ, नहीं ना? ऐसे कैंडिडेट जो गणित सीखने को लेकर के सीरियस हैं और कम समय में वास्तव में सीखना चाहते हैं, वो ये बैच इनरोल कर सकते हैं, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है संगम बैच। ये संगम 2.0 बैच PVR study app के अंदर 10 नवंबर से आ चुका है। अभी कुछ ही क्लासें हुई हैं, ज़्यादा लेट नहीं हुआ है। आप दिए गए नंबर पे एक बार संपर्क करिए और कोर्स को तुरंत ज्वाइन कर लीजिए। नीचे नंबर देखिए स्क्रीन पर चल रहा है ना, मोबाइल नंबर, लैंडलाइन नंबर, है ना। ये होमवर्क है, इसको घर से कर लेना भैया। कर लोगे ना एक बार बोलो ईमानदारी से यस, और करके इसी वीडियो में आके कमेंट करना। ये भी कर लोगे, बहुत अच्छी बात है। इसका जवाब दीजिए, इसमें कौन सा सही होगा?
ये क्वेश्चन नंबर इसको आप टेन मान लो और मुझे कमेंट में जवाब देना। ए बी सी और डी। अगर आपको लगता है कि 144 करड़ी है तो आप लिख दो कमेंट में टेन बी। अगर आपको लगता है ये करड़ी है तो लिख दो टेन डी। कमेंट ज़रूर करना अगर सीखना चाहते हो तो रियल में कमेंट करना और मुझे बताना कि हाँ क्या है, ठीक है? बाकी आपके मन में, दिल में जो कुछ भी ख्याल आ रहे हैं, विचार आ रहे हैं, आप उसे मुझे कमेंट करिए, मैं आपको बताऊँगा। देखो, भागम भाग से काम बनता नहीं है। मैं ये सीरीज़ सोचा था कि वीडियो छोटे छोटे होंगे पाँच पाँच मिनट के, लेकिन मज़ा नहीं आती, हो ही नहीं पाता पाँच मिनट में कुछ, ठीक है? टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना तो इस पर क्लास का सारा लिंक मैं भेजता हूँ क्लास चलने के पहले। इन्फॉर्मेशन दी जाती है कि दो घंटे बाद अभी लाइव होने वाली है। मान लो बारह बजे रहा अभी तो मैसेज भेज दिया जाता है कि शाम तीन बजे लाइव होगा। तो सारी अपडेट के लिए फॉलो कर लेना, इसको ज्वाइन कर लेना। धन्यवाद। कोई विचार है, सुझाव है, शिकायत है, कोई नाराज़गी है आपकी तो अब हमें ज़रूर कमेंट करके बताएँ।